Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किसी को भी भुला देने की एक पावरफुल ट्रिक के बारे में। अगर आप किसी इंसान को भुलाना चाहते हो और आपने सब कुछ ट्राई कर लिया फिर भी आप उसे भूल नहीं पा रहे हो, उसकी यादें आपकी सिर का दर्द बन चुकी हैं और आप नहीं चाहकर भी पीछा छुड़ा पा रहे हो, तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी पावरफुल ट्रिक शेयर करूंगी जिसकी मदद से आप ये सारी चीज़ें बहुत आसानी से कर सकते हो। हमसे क्या कहा जाता है कि अगर आपको किसी को भूलना है तो आप हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक बिजी रहो, मेडिटेशन करो, अपने दोस्तों के साथ समय बिताओ या अपना मनपसंद काम करो। पर क्या आप जानते हो कि ये सारी चीज़ें भी एक परमानेंट सोल्यूशन नहीं है। मतलब जैसे ही आप अकेले होगे ना, वैसे ही आपको वो सारी बातें याद आने लग जाएगी। ये जो पूरी चीज़ है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा बताऊंगी और इससे ना आप एक महीने के अंदर अंदर उस इंसान को पूरी तरह भुला सकते हो, अपने दिल से पूरी तरह निकाल सकते हो। क्योंकि ये ट्रिक ना मैंने बहुत सारे लोगों के साथ शेयर की है जिन्हें दो दो तीन तीन साल से ये प्रॉब्लम थी ना, जो भूल नहीं पा रहे थे, उनकी ये सारी प्रॉब्लम्स बड़े आराम से सॉल्व हो चुकी थी। तो आपको क्या करना है ना कि आपको सबसे ज़्यादा खुश रहने की कोशिश करना है और ये खुश इस कदर होना है ना कि आपको लगे कि आज का दिन मेरा बेस्ट दिन है, आज तो मेरी लाइफ पूरी तरह परफेक्ट है। आप लाइफ के किसी भी एरिया के बारे में सोचो ना तो आपको एक सेटिस्फैक्शन सा फील हो। इस लेवल की हैप्पीनेस और लव वाली फीलिंग आपके अंदर आपको फील होनी चाहिए। आप कोई भी काम करो, जब तक आपको वो लव वाली फीलिंग फील ना हो तब तक आप उस इंसान को भुला नहीं सकते हो। बस आपको ये एक बार ही करना है। जब आपने वो वाली फीलिंग एक बार टच कर ली, उस वाली फीलिंग तक आप पहुंच गए, तब आपको आंखों को बंद करना है, अपने आप को बोलना है कि आज मैं इतना खुश हूँ या आज मैं इतनी खुश हूँ, आज इस मोमेंट, इस पल मैं उस इंसान को अपने भीतर से पूरी तरह निकालती हूँ, वो सारी मेमोरी पास्ट की मेमोरी। और अपने आप को ये बोलना है कि आज मैं कितनी ज़्यादा खुश हूँ, आज मैं कितनी ज़्यादा सुकून में हूँ, आज मैं कितनी ज़्यादा पीसफुल और लव वाली फीलिंग के साथ एक हूँ। और जैसे ही आप ये करोगे ना तो आपको उस मोमेंट में जो चीज़ें आप फील कर रहे हो, एक पावरफुल इंसान के रूप में अपने आप को देख रहे हो जिसके पास सुकून है, शांति है, अमेजिंग वाली फीलिंग है, इनर पीस है, उस चीज़ को पूरी तरह अपने अंदर को फील करना। और जब आप उस चीज़ को फील करोगे ना बहुत पावरफुली, तब आपको क्या करना है, यहाँ से आपको सेकेंड स्टेप पे जाना है। अब जैसे ही दोबारा उस पर्सन की यादें आए ना तो आपको आंख बंद करके उसी फीलिंग के बारे में सोचना है जब आपने उसको अलग किया था अपने आप से। आपने अपने आप को ये बोला था कि मैं इस वक्त, इस समय ये इंसान हूँ जो बहुत खुश है, जो बहुत पीसफुल है, जिसका सुकून उसके पास है और ये यादें उसको अभी डिस्टर्ब नहीं करी। और जैसे जैसे वो यादें आपके पास आते रहेंगी ना, वैसे वैसे आप ये वाली फीलिंग को बार बार अपने दिमाग में चलाते रहोगे। अब इससे क्या होगा ना कि एक दिन में हो सकता है आपके पास पचास बार वो यादें आती हो उस इंसान की, तो वो पचास से पच्चीस बार आने लग जाएंगी। और जैसे ही वो पच्चीस बार आने लग जाएंगी, ऐसे करते करते फिर आप अपनी कंटिन्यू ऐसी प्रैक्टिस को आगे करोगे फिर वो दस बार आने लग जाएंगी। ऐसे करते करते एक महीने के अंदर आप नोटिस करोगे कि जिस इंसान के बारे में आप पूरे दिन 24 के 24 घंटे सोचे जा रहे थे ना, उस इंसान के बारे में आपने सोचना कितना ज़्यादा कम कर दिया। धीरे धीरे आपका पूरा वो जो टाइम था ना, थोड़ा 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 घटते बहुत कम हो चुका है। अब मुश्किल से आपको पूरे दिन में बस एक या दो बार याद आ रही है और अब एक या दो बार वाली याद भी अब आ ही नहीं रही है। मतलब आपने अपने माइंड को इस कदर रिप्रोग्राम कर लिया कि आपने अपने अंदर एक मैसेज सेट कर लिया कि मैं इस समय बहुत पीसफुल सोल हूँ, मैं बहुत पावरफुल सोल हूँ। जैसे ही वो याद आई ना, आपने अपने मन के अंदर एक अलग प्रोग्रामिंग निकाल दी कि मैं खुश हूँ, मैं पावरफुल हूँ, मैं बहुत लव की एनर्जी के साथ अलाइन हूँ, मैं बहुत हैप्पी सोल हूँ, मैं एकदम परफेक्ट हूँ, मैं खुश हूँ, मुझे इस इंसान की यादें अभी डिस्टर्ब नहीं कर रही, मेरा पावर, मेरा इनर पीस, मेरा कॉन्फिडेंस और मेरी अमेजिंग फीलिंग मेरे पास है। दो तीन साल से जो लोग डिप्रेशन में थे ना, जो लोग एक इंसान की यादों को पीछे नहीं छोड़ पा रहे थे या उनके मन से एक इंसान को भुलाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो चुका था, जिनसे वो प्यार करते थे, जिनकी शादी हो चुकी थी, उन लोगों ने इस ट्रिक से बहुत आसानी से अपने आप को वापस पाया, उन यादों को पीछे छोड़ के अपने असली सुकून, अपनी लव की फीलिंग को वापस पाया। जैसे ही वो बातें याद आती थी ना, वैसे ही वो अपने आप का वो रूप याद करने लग जाते थे। धीरे धीरे माइंड को बिलीव नहीं होता था, पर एक महीने तब बीते जब वो पूरी तरह अपने इनर पीस के पास लौट चुके थे, उन्होंने अपने आप को पा लिया था। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.